तो बच्चो आज हम लोग सुनेंगे अकबर और बिर्बल की मज़दार कहानी एक साम राजा अकबर अपने प्रे बिर्बल के साथ साही बगीचे की सेर के लिए निकले वह बगीचा बहुत ही शांदार था चारो और हर्याले ही हर्याले थी और फूलों की बीने बीने खुस्बू वातावरन को और भी खुबसूरत बना रही थी ऐसे में राजा को जाने क्या सुझा की उन्होंने बिर्बल से कहा बिर्बल हमारा मन है की इस हरे भरे बगीचे में हम हरे घोडे पर बैट कर घुमें इसलिए मैं तुमें आदेश देता हूँ कि तुम साथ दिनों के अंदर हमारे लिए खरे घोडे का इंतिजाम करो वही अगर तुम इस आदेश को पूरा करने में और सफल रहते हो तो तुम कभी मुझे अपनी शकल मत दिखाना इस बात से राजा बब बिर्बल दोनों वाकित थें या तक दुनिया में हरे रंग का घोडा नहीं हुआ है फिर भी राजा चाहते थे कि बिर्बल किसी बात में अपनी हर्ष फिकार करे इसी कार उन्होंने बिर्बल को ऐसा आदेश दिया मगर बिर्बल भी बहुत चालाग थे वो भली भाती जानते थे कि राजा उनसे क्या चाहते है इसलिए वो गोडा ढूडने का बहना बना कर साथ दिनों तक इधर उधर गुमते रहे आठवे दिन बिर्बल दरवार में राजा के सामने पहुँचे और बोले महराज आपकी आग्या के निसार मैंने आपके लिए हरे घुणे का इंतिजाम कर लिया है मगर उसके मालिकी दो सर्ते हैं राजा ने उत्सुक्ता से दोन सर्तों के बारे में पूछा तब भीर्बल ने जवाब दिया पहली शर्त है कि उस हरे घुणे को लाने के लिए आपको स्वेम जाना होगा राजा इस शर्त के लिए तयार हो गए फिर उन्होंने दूसरी शर्त के बारे में पूछा तब भीर्बल ने कहा घुणे के मालिकी दूसरी शर्त यह है कि आपको घोड़ा लेने जाने के लिए सब्ता के साथो दिनों के अलावा किसी और दिन चुनना होगा या सुन राजा हैरानी से विर्बल की और देखने लगे तब बिर्बल ने बड़ी सहजिता से जवाब दिया महराज घोड़े का मालिक कहता है कि हरे रंग के खास घोड़े को लाने के लिए उसकी यसरते तो माननी ही होंगी राजा अकबर बिर्बल की यस चतुराई भरिवाद शुनकर खुश हो गए और मान गए कि बिर्बल से उसकी हार मनवाना वाकई में बहुत मुझकिल है तो बच्चो इस कहानी से हमें ये सिख मिलती है कि सही सूजबूज और समझदारी के साथ नामुम्किन लगने वाले काम को भी आसानी से किया जा सकता है ऐसे ही वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सेर, सब्सक्राइब और लाइक तो मिलते हैं अगले वीडियो में